स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल Aim Railway में। आज हमारे CURRENT AFFAIRS की क्लास नंबर फोर है। आज बहुत ही इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS हम डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इंडिया का पहला wetland conservation and management centre open हुआ है। कहाँ पर? चेन्नई, तमिलनाडु के जो कैपिटल है चेन्नई में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट हर एक एग्जाम में पूछा जाएगा। इससे रिलेटेड जो भी हाईलाइट्स पॉइंट है वो बताती हूँ मैं आपको। तो सबसे पहले जान लीजिए, वेटलैंड, वेटलैंड एक्चुअली इन्वायरमेंट, जो भी, अ, हमारा इन्वायरमेंट है उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जैसे वेटलैंड, मैंग्रोव्स, बहुत सारी चीज़ें जैसे biosphere reserve, wild life sanctuary, national park, ये सब कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए तो वेटलैंड एंड ये जो भी मैंने अभी तक बताया वो सारा मैं इन्वायरमेंट के वीडियोस में बता दूंगी आप लोगों को, एक ईच एंड एवरीथिंग डिटेल में बताऊंगी क्या होता है बायोस्फीयर रिजर्व, क्या होता है wild life sanctuary, national park and wild life sanctuary में फ़र्क क्या है, सब कुछ बताऊंगी। अ, लेकिन इस, अ, जो न्यूज़ है इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर ये है कि हमारे इंडिया में टोटल अभी हाल फिलहाल 2021 में कितने वेटलैंड्स है, तो 42 वेटलैंड्स है। ठीक है, इसको याद रखना, ये पूछा जाएगा। एंड वन मोर थिंग कि वर्ल्ड वेटलैंड डे कब मनाया जाता है, तो सेकेंड फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है। अब जब थीम होगी, थीम एंड डेज मैं पढ़ाती हूँ, अ, तो जब फरवरी मंथ पूरा एंड होगा तब मैं उस मंथ में सब कुछ जो वीडियो होगा उसमें मैं पूरा आपको बता दूंगी। फिर भी अगर आप अपने तरफ से कुछ हो सकता है तो फिर ये याद कर लेना, फरवरी मंथ का वेटलैंड का वर्ल्ड वेटलैंड डे हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। अ, ईरान का एक सिटी है रामसर, वहाँ पर 1971 में ये कन्वेंशन साइन हुआ था बच्चों। ठीक है, तो इंडिया का first centre for wetland conservation and management to be open in Chennai. Hundred percent question है, याद रखना है आपको। अम, जनरल नॉलेज का हमारा जो पीडीएफ है 2021 एडिशन का लॉन्च हो चुका है। इसकी प्राइस हमने 239 रखी है, बहुत ही रिजनेबल प्राइस रखी है, जिसमें हमने history, geography, Indian polity, economics and general knowledge जो है ऐड किया है। ये बीच में ही ऐड करने का, अ, मेरा मोटो ये था क्योंकि बहुत ही ज़्यादा माल प्रैक्टिस हो रही है। कल ही मैंने लॉन्च किया, कल शिव जयंती थी और उसके पर्व पर, अ, मैंने ये लॉन्च किया। ठीक है, मुझे लगा मैं शिव, अ, शिवाजी महाराज को बहुत ज़्यादा मानती हूँ, इसीलिए मैंने जो है वो दिन चूज़ किया था कि मैं अनाउंस कर दूँगी वीडियो। और बहुत ही जद्दोजहद करके मेरी टीम ने फाइनली कंपाइल किया पूरा पीडीएफ, सब कुछ सही था, ऑर्डर भी हुआ। एंड, uh, जैसे मैंने वीडियो अपलोड किया एक ऑर्डर हुआ, भोसले जी ने, अब मैं उनका नाम भूल गई, उनका सरनेम मुझे याद रहा क्योंकि, अ, भोसले, उम, तो that's why उनका सरनेम मुझे याद रहा। भोसले जी कॉन्ग्रेचुलेशंस। अब आगे जितने भी पीडीएफ आएंगे और जितने भी पेड क्लासेस वगैरह होंगे हमारी Aim Railway की तरफ से, आपको हम हाफ प्राइस में वो प्रोवाइड करेंगे। जितना भी प्राइस रखा जाएगा उसका हाफ प्राइस आप पे करोगे और हाफ मनी मेरे अकाउंट से कटेगा। ठीक है, क्योंकि, अ, आप फर्स्ट यूज़र हो जिसने ऑनलाइन स्टोर से मेरा ये बुक बाय किया है। Thank you so much for that. And malpractice की वजह से मैं बता रही थी कि क्या क्या किया लोगों ने, पता है, ये पीडीएफ मेरा बाय किया, ओके, इन्होंने बाय किया मेरे ऑनलाइन स्टोर से। बाय करने के बाद ये लोग क्या कर रहे हैं, और ये सारे स्टूडेंट है, ऐसा नहीं कि कोई मेरा कॉम्पिटिटर है या कोई अलग यूट्यूबर है, नहीं, स्टूडेंट है। इन्होंने ये कर रहे हैं कि इसके अंदर पीडीएफ के अंदर कुछ एक्स्ट्रा ऐड कर रहे हैं और इसका अमाउंट बढ़ा के 450 में बेच रहे हैं, ठीक है। बहुत ही गलत बात है, कोई 450 में, कोई 350 रुपीज़, समथिंग लाइक that, जो कि मोस्टली मुझे ऐसा लगता है बहुत ही ज़्यादा अनएथिकल, फेयर नहीं है ये चीज़ें। तो प्लीज़ ऐसा करना बंद कर दीजिए, आप लोग स्टूडेंट हो। और मुझे मेरे स्टूडेंट ने स्क्रीनशॉट भेजा ईमेल एड्रेस पे कि मैम इस तरह की माल प्रैक्टिस हो रही है आपके पीडीएफ के साथ, that's literally wrong, don't do that. और एक बंदी है अनन्या, मैं उनका सरनेम भूल गई, तो उन्होंने ऐसा किया और मुझे बहुत बुरा लगा। एक लड़की होते हुए आपने एक दूसरे लड़की का एफर्ट्स को you know kind of आपने चीट किया है, you know आपको पता होना चाहिए। जो अब मेरे पास शब्द नहीं है, मुझे इतना गुस्सा आ रहा था जब मुझे पता चला। मेरी टीम ने मुझे बताया कि मैम इस तरह की चीज़ें हो रही है, आप प्लीज़ मेल पढ़ लीजिए। एक मेल आया है बच्चे की तरफ से, तो मैंने उन्हें धन्यवाद किया कि आपने ऐसा किया, हमें जो इन्फॉर्म किया, thank you so much for that. But ये जो हो रहा है बहुत गलत हो रहा है। तो प्लीज़ आपको अगर मेरा पीडीएफ लेना है तो सिर्फ और सिर्फ जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है वहीं से ख़रीदना, और 239 में ही ख़रीदना, इससे ज़्यादा एक पेनी भी देने की ज़रूरत नहीं है आपको। एंड जेन्युइन वाला पीडीएफ लेना जो कि सिर्फ और सिर्फ मेरे ऑनलाइन स्टोर पे मिलेगा, जो कि मेरे लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई वहीं से मिलेगा। अगर आप कहीं और से लोगे या किसी और के ग्रुप से वगैरह जाके लेते हैं बच्चे, तो उसमें वो लोग इतना ज़्यादा माल प्रैक्टिस कर रहे हैं, गलत गलत इन्फॉर्मेशन डाल रहे हैं, पता नहीं क्यों डिफेम करना चाहते हैं Aim Railway को। हम लोग, पता है मेरी टीम ने मुझे मेल किया कि बहुत ही मतलब लंबा चौड़ा मेल किया कि मैम इस तरह का अगर माल प्रैक्टिस हो रहा है तो आप किस तरह से आपके स्टूडेंट की साइड ले रहे हो हमेशा। मैं उन्हें कहती हूँ, पता है मेरी टीम को मैं हमेशा कहती हूँ कि जितना ज़्यादा हो सकता है फ्री कंटेंट प्रोवाइड करो, जितना ज़्यादा हो सकता है उतना कम पैसा पैसा जो होता है वो जो प्राइस होता है वो कम रखो। वो मुझे मैसेज मेल करके कहते हैं कि मैम आप तो इतना साइड लेते हो स्टूडेंट का, देखो आपके स्टूडेंट इस तरह से कर रहे हैं। तो मैंने उन्हें मेल करके कहा कि ये मेरे स्टूडेंट हो ही नहीं सकते, जो अनएथिकल काम कर रहे हैं वो मेरे स्टूडेंट हो ही नहीं सकते, क्योंकि अगर आप अभी इस स्टूडेंट फेज में इस तरह का अनएथिकल काम करोगे, लाइफ आपको इस तरह का अनएथिकल काम करने ही लगाएगी और karma will work, definitely karma will work. तो अपना एफर्ट पढ़ने पे लगाइए। अगर आप फ्री फंड में, ठीक है, फ्री फंड में या एक्स्ट्रा अमाउंट में you know like कि खरीदोगे या फिर सॉरी नॉट खरीदोगे, बेचोगे वगैरह, तो आपको ऐसी गंदी आदत लग जाएगी ऐसी ही, और आप लोग कदर नहीं कर पाओगे। मैंने प्राइस कम रखा इसीलिए कि जो भी बच्चा अफोर्ड नहीं कर सकता वो बच्चा ले सके, और जब आप खरीदते हो ना खुद से तो आप उसको अच्छे से पढ़ते हो, ठीक है। अगर आपको फ्री फंड में मिल रहा है वगैरह तो उस पर मत जाइए, गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं लोग आपको। अच्छे से बाय करना, ऑनलाइन स्टोर से ही बाय करना, ओके। चलिए अग, अगली जो भी न्यूज़ है वो देखते हैं। तो इस तरह की चीज़ें हो रही है, तो प्लीज़ बच्चों माल प्रैक्टिस मत कीजिए। और जो भी बच्चे मेरा पीडीएफ खरीदना चाहते हैं सिर्फ और सिर्फ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक से ही ख़रीदना, ओके। एंड बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन हो रहा कि हम वन फोर्टी नाइन रुपीज़ वाला ले या टू थर्टी नाइन, तो मैं सबको रिकमेंड करूँगी टू थर्टी नाइन, इसलिए नहीं क्योंकि इसकी प्राइस ज़्यादा है, इसलिए क्योंकि आपको सिर्फ एक एग्ज़ाम टैकल नहीं करनी है, बहुत सारी एग्ज़ाम टैकल करनी है। जो भी अपकमिंग पाइप अप है, लाइनअप है, जितने भी एग्ज़ाम है वो सारे टैकल करने हैं आपको। जैसे अभी पुणे मेट्रो का, SSC JE का, आगे रेलवे जो ग्रुप डी का, तो सबके लिए इम्पोर्टेंट होगा, ठीक है। तो बच्चों टू थर्टी नाइन वाला ले लेना। नेक्स्ट न्यूज़ क्या है, केरला जो है is going to open its first human milk bank on February fifth two twenty twenty one. तो मोस्टली इसमें फरवरी की है सारे। तो केरला जो है स्टेट, ये अपना पहला ह्यूमन मिल्क बैंक ओपन करेगा। बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है और इस स्टेट को जो इन्होंने इनिशिएटिव लिया है इसकी सराहना पूरे इंडिया ने की है। द हिंदू ने ये न्यूज़ कवर की थी और मुझे बहुत अच्छा लगा जब मैंने ये पढ़ा, क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस होती है कई कई बार, और जो छोटा बेबी होता है, न्यू बॉर्न बेबी, उसको अलग जगह रखा जाता है, मम्मी को अलग जगह रखा जाता है, और फिर उनको ना फीडिंग, जो मिल्क फीडिंग होती है वो नहीं कर पाते हैं। तो इस तरह का जो ब्लड बैंक की जैसी चीज़ है, उसी तरह से अगर ह्यूमन मिल्क मिलता है तो बहुत अच्छी बात है। न्यूबॉर्न बेबी को एक जन्म मिलता है, ठीक है, उनको उनका वेट वगैरह कम हो जाता है अगर उनको फीडिंग टाइम पे ना हो तो। ये कॉम्प्लिकेशंस कम करने के लिए बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है केरला ने। हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन बनेगा कि कौन सा स्टेट है जिसने human first human milk bank बनाया है, तो केरला, ठीक है बच्चों। Next finance minister Nirmala Sitharaman ने रमन जो है उन्होंने अनाउंसमेंट किया है यूनियन बजट में मित्रा स्कीम। अब मित्रा स्कीम क्या है, ये मेगा इन्वेस्टमेंट टेक्सटाइल पार्क के लिए स्कीम है। तो इंडिया में एक्चुअली कॉटन हमने प्रोड्यूस किया है, है ना। जिसने मेरे से हिस्ट्री पढ़ा है उनको पता होगा कि एंशियंट टाइम में कॉटन कहाँ से आया है, तो इंडिया से ही आया है। इंडियन लोगों ने ही कॉटन एक्चुअली पूरी दुनिया को एज अ गिफ्ट दिया है, ठीक है। तो हम टेक्सटाइल में पीछे क्यों रहे, हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री रिनाउंड हो, हमारा नाम हो, इसीलिए पिछले साल के बजट में भी इन्होंने बहुत ज़्यादा जो है पैसा अलोकेट किया था। इस बार भी बहुत ज़्यादा sixteen sixteen hundred crore something like money allocate किया है।
तो ये प्लस पॉइंट है। ये प्लस पॉइंट हमारे लिए क्यों है? क्योंकि के वी आई सी की वैकेंसीज आ सकती है, तो बी प्रिपेयर्ड फॉर दैट और अच्छे से प्रिपरेशन करना। जो भी करंट अफेयर पढ़ रहे हो, जो भी पढ़ रहे हो, इसलिए मैं कह रही हूँ कि जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा अपने एफर्ट्स पे ध्यान दीजिए, ठीक है। तो ये जो है आपको मेगा स्कीम के बारे में, जो भी ये स्कीम है मित्रा स्कीम, तो इसका फुल फॉर्म ही पूछेगा। तो ये इन्वेस्टमेंट हो रही है टेक्सटाइल इंडस्ट्री में, तो वैकेंसीज निकलने की हंड्रेड परसेंट चांसेस है। ओके बच्चों, तो याद रखना ये आप। SpaceX announce first all civilian mission to space. तो स्पेसएक्स है, इलॉन मस्क का है, ये कुछ भी कर सकता है ये बंदा। ये बंदा मुझे तो कभी कभी ये बंदा एलियन ही लगता है, क्योंकि इतना होशियार ये कैसे हो सकता है, आई डोंट नो। मैंने इसकी ऑटोबायोग्राफी पढ़ी है, मैंने इसकी बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज देखी है और ये सच में बंदा कमाल है, ठीक है। तो जो स्पेसएक्स है वो इंस्पिरेशन फोर, ठीक है, लॉन्च करने वाला है फाल्कन नाइन से। तो इंस्पिरेशन फोर के बारे में पूछा जाएगा आपको कि हाल फिलहाल स्पेसएक्स ने अनाउंस किया है all civilian mission to space, उसका नाम क्या है? तो इंस्पिरेशन फोर, इतना याद रखो, that's it. Okay, next one, हाँ ये दो स्कीम है जो अनाउंस की गई है यूनियन बजट के दरमियान ही, तो इसका फिर सिर्फ नाम याद रखना है, फुल फॉर्म वगैरह पूछ सकता है इसका। तो पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना, ये आयुष्मान भारत के अंतर्गत ही आती है, और मिशन पोषण 2.0, ठीक है। तो इसमें आपको क्या पढ़ना है कि मिशन पोषण वन जो था वो कब लॉन्च हुआ था, ये आपको याद रखना है। एंड पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ स्वस्थ भारत योजना का बस हाईलाइट पढ़ लो, पूरा नहीं पूछेगा, बस हाईलाइट पढ़ लो। ओके बच्चों, जो तिब्बतियन स्पिरिचुअल लीडर है दलाई लामा, इन्होंने अपनी नई बुक लॉन्च की है और बुक का नाम है the little book of encouragement. तो अगर आप आपके पास अभी फ़िलहाल तो टाइम नहीं है क्योंकि पुणे मेट्रो की एग्ज़ाम बहुत नज़दीक आ चुकी है, बट जिनके पास टाइम है, जिनके you know जिन्होंने कोई अलग फॉर्म फिलअप वगैरह किया है, तो मैं उनको सजेस्ट करूँगी ये बुक पढ़ना, बढ़िया बुक है। अ, अभी हाल फिलहाल थोड़ा मिलना मुश्किल है ऑनलाइन, मैंने ऑर्डर तो की थी लेकिन मिल नहीं रही है, आउट ऑफ स्टॉक जाती है इनकी हमेशा बुक्स। फिर भी जहाँ तक मैंने रिव्यूज़ पढ़े हैं मुझे अच्छी लगी, जैसे मैं पढ़ूंगी मैं बताऊंगी वो भी, लेकिन अगर आपके पास टाइम है तो बुक पढ़ना, ठीक है। और जो भी माल प्रैक्टिस कर रहे हैं उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी गलत काम है ये मत करना, ठीक है, बहुत गलत काम है। अ, अ, मैं एक्शन ले सकती हूँ बट मैं स्टूडेंट लोगों के साथ ऐसे हार्म नहीं करना चाहती, ठीक है। तो प्लीज़ डोंट डू दैट, अच्छे से पढ़ाई करो, अपने एफर्ट्स को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा बढ़ाना, आ, किसी के एफर्ट्स को डिफेम करना या फिर उसको डिसरिस्पेक्ट करना, अगर आप ये करोगे तो आगे फ्यूचर में karma will work for you, वैसा ही आपके साथ होगा। ओके, तो please don't do that. And जो भी बच्चे बाय करना चाहते हैं पीडीएफ, सिर्फ और सिर्फ मेरे लिंक से बाय करना। Thank you so much for watching. Please subscribe my channel, share this video, like this video and please press the bell icon जैसे न्यू वीडियो आता है, क्योंकि अब मैं रेगुलर बेसिस पे वीडियो अपलोड करूँगी, तो जैसे न्यू वीडियो आता है आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you.